दोस्तो CSS के इस वीडियो के अंदर मैं आपको यह एक एनिमेटेड डॉग बना करके दिखाऊंगा जी आप स्क्रीन के उपर चेक कर सकते हो इसमें एनिमेशन जो मैंने परफॉर्म किया है वो यह है जो इसकी पूँच है जो इसकी टेल है उसका एक पर्टिकुलर एंगल पर ह यहाँ पर जो उसकी जीब है जो उसकी टंग है वो भी मूव कर रही है ठीक है जितना हो सकता था मैंने उतना रही एलस्टिक बनाने की कोशिश की है और आज के वीडियो के अंदर मैं आपको यही बनाना सिखाऊंगा आप चाहें तो कलर कॉम्बिनेशन को चेंज कर सकते है फरक नहीं पड़ता अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मैंने बैग्राउंड कलर यहाँ पर ग्रे अप्लाई किया हुआ है बहुत ही अच्छा लग रहा है और डॉक काफी अच्छा लग रहा है बट यह फिर आपको थोड़ा सा जीब जो है वो प्योर रेड कलर कर रख ल ऐसे कि यह ग्लोइंग बल्ब है हमारे पास जो ग्लो करता है हमारे पास आप देख सकते हो हर तीन सेकेंड पर या फिर आप इसको टर्न आफ कर दो पर्मेनेंटली आप यह कर सकते हो एनलोग क्लॉक बना करके दिखाया था मैंने आपको जो की 3D निमॉमॉर्फिक लोक है ए अарे वीडियो के लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा और अगर आपको डिस्क्रिप्शन में ना मिले तो आप डियर्फ week शैनल के वीडियो सेक्शन में जा करके भी सीरीस को देख सकते हो और जल्रडए मैंने इसकी सैपरेड किसी को दे सको और किसी भी कंप्यूटर पर खुले तो उसका वीडियो यह रहा डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी दे दूँगा वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नियू है तो सब्सक्राइब करें बैल आइकन को क्लिक करके अल नोटिफिके कर जाता हूं ताकि मेरे थोड़ा सा फास्ट हो जाए कंप्यूटर वरना आपको भी पता है गूगल क्रोम कितना जादा हैंक करता है मैं यहाँ पर यह वाला कलर बनाने वाला है उसके लिए मैं आगे अपने फोल्डर के अंदर और मेरे फोल्डर के अंदर मैंने दो फाइले अल्रड़ी क्रियेट करके रखिए पहला है index name से type is की html है दूसरा है style name से type is का .css है separate style sheet की file है right click करके मैं इसको open with कर रहा हूँ sublime text editor ताकि हमारा काम थोड़ा सा fast हो जाए ठीक है और style sheet को भी यहाँ पर मैं वही कर रहा हूँ basics attack के हमें requirement पढ़ेगी मैंने इसको save तो अलरड़ी कर ही रखा है perfect वह हमारा काम कर रहा है ठीक है so मैं यहाँ पे इनको भी move कर लेता हूँ alright so dog animation लिख करके आ चुक है पहला काम जो मुझे करना है वही है background पे color specify करना है dog animation मैंने इसको provide कर दिया है और let's make some tags यहाँ पे आ करके और जो मेरे external style sheet है मुझे उसको link करना पड़ेगा head tag close होने से पहले मैं यहाँ पे link tag लगा लूँगा और यहाँ पे आ जाएगा हमारे style sheet का नाम जो की style है type उसकी CSS है type CSS हर है ना compressor है नाम अपने जो मर्जी दिया हो आप उसको उसके साथ replace कर लेना ठीक है तो मैंने इसको save कर दिया और body में आकर के मेरा सारा काम जो है वो division पे होगा div के उपर बहुत detailed video आपको मिल जाएगी channel पे मेरे CSS playlist के अंदर ठीक है यहाँ पर मैं specify करता हूँ dog नाम से overall जो मेरे dog बनने वाला है ठीक है तो मैंने वो specify किया जो हम बनाने वाले है so background का एक color लगाता हूँ with the help of CSS यहाँ पर मैं आ गया मैंने इसको कहा body body के अंदर मैंने इसको specify किया background का एक color रहने वाला है कौन सा color रहेगा मैंने यहाँ पे hash values यूज़ की है जो कि हमारे पास है f d b 44 e और यह लिख करके मैं इसको save करता हूँ यह hash है मैंने गलती से यहाँ पे dollar लिख दिया ठीक है और save करता हूँ save करके मैं यहाँ पे आ गया और refresh करते हैं इसको see this perfectly है I think थोड़ा सा मैंने कुछ mistake किया है so यह dark हो गया check कर लेते हम यहाँ पे f d b okay let's make it f 4 बार कर दो आप इसको और यहाँ पे आ करके आप next कर दो b 3 I think यह वाला code हमारा सही रहने वाला है perfect तो हमारे यह code आ चुका है है और हमारा background भी change हो चुका है अब यहाँ पे आप notice करोगे मैंने dog की एक div बना रखी है तो इसको जरा style करते हैं यहाँ पे आ करके dot dog मैंने specify किया और मैंने का इसका एक background color रहने वाला है वो रहेगा हमारा hashtag f d b 4 4 तो 4 4 e और save किया इसी के साथ साथ इसकी कुछ height रहेगी और कुछ width रहेगी ध्यान दे मेरी इस पूरी वीडियो के दौरान जहां भी मैं pixels में value लिख रहा हूँ वो आपको कम या जादा करके देखना पड़ सकता है ताकि जो इसके dog है हमारा जो इसका nose सही जगह पे आए इसकी जो tongue है वो सही जगह पे आए ear eyes tail यह हो सकता है आपके case में इधर आ जाए इस कोने में यह इस कोने में आ जाए तो pixel value को आपको कम जादा करना पड़ सकता है अगर आपके computer की screen छोटी है resolution high है graphic card वगरा लगा है तो मेरे computer के resolution है 1366 इस angle पे 768 इस angle पे ठीक है तो आप इसके according देख लेना so height मैंने इसको specify किया 75 pixels रहने वाला है specify की वह absolute की ठीक है यह लिख करके मैं save and refresh करता हूँ तो इस angle पे आपको यह देखने को मिलेगा perfect अब यहां पे मैं आकर के जरा इसकी margin वगरा भी हटा दूँ तो मैं इसकी margin 0 कर रहा हूँ और साथी साथ इसका padding भी 0 कर रहा हूँ by default html जो है ना वह कुछ हर एक tag के अंदर margin और padding लेकर करके आ रहा होता है ठीक है तो मैंने वह भी अठा दिया कि मुझे वह padding वगरा margin वगरा भी नहीं चाहिए तो आपने notice किया होगा यह चिपक गया उस जगह पे पहले कुछ gap छूटा हुआ था ठीक है तो यह मैंने create कर लिया है और dog को बनाने के सलसिले में हम जड़ा आगे बढ़ते हैं basically currently मैं इसका face बना रहा हूँ ठीक है जो हमारा यह वाला part है न मैं वह create कर रहा हूँ इस चीज के लिए मैं यहां पे आ गया और हमने specify तो कर ही रखा है position absolute हमने दे रखा है मैं कहता हूँ top से किस जगह पे रहेगा let's make it 40% और यहां पे आ करके इसको एक बार refresh करके चेक करते हैं तो top से 40% पे हमारे पास वो shift हो चुका है ठीक है इसे के साथ साथ मैं यहां पे left खहरा हूँ तो मैंने left से specify कर दिया 35% यहां पे आ करके save and refresh करके इस angle पे कोई curve नहीं है इस angle पे कोई curve नहीं है तो मैं चारो axis पे काम करूँगा यहां 0 यहां 0 यहां 0 और यहां पे particular angle set करूँगा ताकि वो चीज मेरी achieve हो जाए ठीक है उसके लिए मैं यहां पे क्या करूँगा मैं यहां पे लिखूँगा border radius मुझे हर एक angle के according काम करना है तो मैंने कहा पहले पे रहेगा हमारा 0 pixels दूसरे पे भी रहेगा 0 pixels तीसरे पे भी रहेगा 0 pixels और चौथे पर रहेगा 120 pixels ठीक है अब यह 120 का क्या logic है इसकी जो width है वो 120 है मैं चाता हूँ पूरा area consume करे तो अगर आपने कम जादा किया हुआ है तो आप भी उतना ही रखना ठीक है तो यहां से आकर ने smooth हो जाएगा थोड़ा सा ठीक है तो मेरा face बन करके ready है अब इसी के साथ साथ जो मेरा dog है इसकी एक body है यहां पर ठीक है तो मैं उस body को भी create करना चाहता हूँ और जाएट सी बात है फिर इसकी tail वगरा और tongue वगरा की movement तो हमें करा नहीं है तो इस body को जड़ा हम create करते हैं तो मैं यहां पर आ गया और एक हमें यहां पर create करना पड़ेगा let's make it यहां पर मैं आ जाता हूँ और यहां पर आने के बाद इसके अंदर आकर के मैंने कहा एक और div मुझे चाहिए जिसकी जो class है वो dog body let's make it d body यहां पर आता हूँ मैं और नीचे आकर के dot d body मैंने specify किया वो कहने के बाद मैं इसको specify करता हूँ एक background color रहेगा क्या रहेगा वो hash f d hash f d b 44 e अब इसके साथ साथ जाइट सी बात है body की भी कुछ height रहने वाली है let's make it 75 pixels आप कम ज्यादा करके देख ले न pixel value को again मैं आपको यह कह रहा हूँ ठीक है तो मैंने यहां पर specify कर दिया height 75 I think बहुत कम हो जाएगा face से match कर जाएगा let's make it 100 इसी के साथ साथ इसका एक width भी रहेगा हमारा जो dog है उसका width रहेगा let's make it 180 pixels save करते हैं यहां पर आ करके refresh करते हैं see this perfectly वह match कर चुका है हमारा इसमें खेर मैंने zoom बहुत कर रहा है इस वाले से बात कर रहा हूँ मैं ठीक है अब इसकी position specify कर रहा है कोई फर्क देखने को नहीं मिलेगा जायर सी बात है इसको top से alignment देना पड़ेगा मुझे let's make it 55 pixels and 55 pixels करने के बाद मैं इसको save करता हूँ तो यह नीचे की तरफ shift हो गया perfect यह करने के साथ साथ मैं इसको left से भी move करना चाहूँगा थोड़ा सा तो मैंने यहां पर specify किया left let's make it 70 pixels यह करके मैं save करता हूँ यहां पर आ करके refresh करता हूँ perfect अगर आप इससे match करोगे तो वो match कर रहा है चीक है बहुत बढ़ी है इसी के साथ साथ आप कुछ चीजों की और requirement भी है यहां पर आप notice करो तो इस angle पर curve है तो जो हमने face के लिए किया है वही चीज हम यहां भी करने वाले है इस angle के लिए ठीक है तो मैं यहां पर इस वाले को particular copy कर रहा हूँ जो मैंने border radius लगाया था यहां पर आ करके मैं उसे paste कर रहा हूँ values में कुछ changes होंगे let's make it 60 साथ करके मैं इसको सेव करता हूं यहां पर आ करके मैं रीफ्रेश करता हूं और अगर मैं आपको अब मैच करके दिखाऊं तो वह मैच हो रहा है ठीक है तो यह चीज भी हमारी बन करके रेडी है इसी के साथ साथ मुझे इसके पैर बनाने अगर मैं आपको जूम करके दिखा तो एक साथ मैंने नहीं दिया है, यह पैर छोटा है, यह चोटा है, आप चाहो तो एक रख लेना, कोई फर्क नहीं पड़ता, बस टॉप से इसकी alignment देखनी है, बेसिकली मैं दिखा रहा हूँ कि वो पैर उस तरफ वाला है, और यह जो front facing है मारा है, यह back वाला पैर है, थो थोड़ा पीछे इसलिए थोड़ा छोटा बनाया मैंने, आपकी जो मर्जी हो आप वो रखना फर्क नहीं पड़ता, तो यहाँ पर चार पैर है, चारों की कुछ property common है, इनकी height और width हम common रखने वाले हैं, background color common रखने वाले हैं, तो उस चीज के लिए हमें common CSS बना सकते हैं, ठीक है, तो उस चीज के लिए मैं यहाँ पर आता हूँ सबसे पहले तो, यहाँ पर आने के बाद मैं यहाँ पर specify करता हूँ एक नया div, class equals to leg1, save किया, copy किया, and और त दूसरा leg, तीसरा leg, and यह हमारा चौथा leg, ठीक है, चार अलग अलग पैर हमें requirement है, यहाँ पर आ करके मैं कहता हूँ भाई, leg1, space, dot, दूसरा वाला जो हमारा leg रहेगा वो, comma, dot, leg3, comma, dot, and leg4, इन सब में कुछ common है, और that's why मैं चाहता हूँ एक common CSS बनाई जाए, ठीक है, ताक यह इसके हम चारो पैर सही तरीके से बना सके, ठीक है, तो common CSS है, that's why मैं उसको वही कहा कि common CSS के लिए मैं common specify कर रहा हूँ यहाँ पे, मैंने कहा सारे के सारे जो पैर है, उनका background color एक जैसा ही रहने वाला है, क्या color है वो, मैंने specify कि है, fdb44e, जाहिर सी बात है, जो उसके body का color रहेगा, वो ही मैं यहाँ पर specify कर रहा हूँ, ठीक है, तो यह मैंने specify कर दिया, height भी रहेगी, उस pair की कुछ नहीं कुछ जाहिर सी बात है, तो यहाँ पर मैं specify करता हूँ, जो height है, वो, let's make it 50%, मैं कर दता हूँ इसको, and इसी के साथ साथ अगर मैं इसको width specify करना चाहूँ, let's make it 18 pixels, और अगर मैं इसको save करूँ, यहाँ पर आ करके refresh करूँ, तो आप notice करोगे, एक bunker क्या चुका है हमारे पास, ठीक है, वो इस area के अंदर से चल रहा है, so, यह मैंने ready कर लिया है, अब 4 pair बने है, वो एक के उपर एक है, एक इधर है, एक उसके उपर है, एक उसके उपर ह सकते है, don't worry, individually legs की हम लोग code करेंगे, तब जा करके आपको यह कुछ इस format में 4 अलग-अलग कोनों में देखने को मिलेगा, ठीक है, फिलाल के लिए मैंने ये code कर दिया है, width मैंने लिख दिया है, और इसी के साथ साथ मैं इसकी position जो है, वो relative कर रहा हूँ, relative करने के बाद मैं मैं इसको save करता हूँ, refresh करता हूँ, कुछ खास फर्क देखने को नहीं मिलेगा, अब individual legs को हमें separate करना, इसको अलग-अलग करना है, तो उसके लिए हमें यहाँ पे CSS तो बनाना पड़ेगा, तो यहाँ पे आकर के मैंने कहा, leg 1 की पहले वाला जो leg है, उसकी मुझे अलग से CSS करनी है, तो मैंने कहा, वो left से कौन सी position पे रहेगा, मैंने specify किया, इसको 100 pixels पे रहेगा, top पे, top पे करने से पहले ज़रा हम इसको save करते हैं, और देखते हैं, यह कहा गया, तो आप notice करोगे, खैर वो पूरा ही आयव हो गया, वो नीचे आ गया, उल्टा, पहले हम पूरा लि पहले वो इसके पीछे चला गया था, यहाँ पे, और जब मैंने top से इसको alignment दिया, तो वो इस जगह पे आ गया, ठीक है, hopes आप समझ चुके होंगे, ऐसे ही मुझे बाकी 3 को भी हलक करना है, तो उसके लिए मैं यहाँ पे इसको कर देता हूँ, copy और paste कर देते हैं, इसको 1, 2 और 3, यह बन जाएगा हमारा leg 2, यह बन जाएगा हमारा leg 3, यह बन जाएगा हमारा leg 4, ठीक है, leg 2 के अंदर मैं आगया और मैं इसको specify करता हूँ, left से 130 pixel पे रहने वाला है यह, और top से ना हो करके इसको मैं bottom से specify कर रहा हूँ, bottom से मैं इसको कहता हूँ, minus 5 pixels, ठीक है, यह कह कर करके मैं leg 3 पे आता हूं और leg 3 पे आने के बाद मैंने इसको कहा दिया कि जो left है उससे इसकी alignment रहने वाली है 205 pixels की और ये भी हमारा bottom रहने वाला है तो मैंने specify कि bottom से रहने वाला है ये 30 pixels 30 pixels ठीक है इसी के साथ साथ जो हमारा leg 4 है उसकी CSS मैं यहां पर specify कर रहा हूं left से रहने व laptop के screen resolution के ऊपर बहुत फर्क पड़ता है ठीक है तो यह मैंने specify किया minus 65 pixels और save किया यहां पर आ करके को भी हम करके देखते हैं आगे कि कैसे हम उस चीज को achieve करेंगे ठीक है अब इससे पहले कि मैं अपने code में आगे बढ़ू एक बार और आप लोगों को कहना चाहूंगा कि अगर आपने बाकी tutorials को चेक नहीं किया है तो यह 3D clock, angry bird, doraemon, bread का toaster जो कि आपको toast बना करके देता है यह animation भी मैंने सिखा रखा है duck hunting game भी सिखा रखा है मैंने already dog animation तो खहरम करी रहा है और बहुत सारे animations के tutorial हैं CSS के ना सिर्फ CSS मैंने यहां पर बहुत का सारे playlist ready कर रखे है already मैं C programming पढ़ा रहा हूँ Python पढ़ा चुका हूँ CSS की separate video है आप चेक कर सकते हो WhatsApp की तरह chatting application Google की तरह search engine website हम कैसे create कर सकते हैं जिसके तुरू आप कुछ भी search करो और आपको answer मिल जाए और भी बहुत कुछ है यहां पर HTML है e-commerce website है बहुत कुछ है जो की already मैंने सिखाया हुआ है ठीक है और बहुत काम के वह आपके हो सकते है make sure आप channel के playlist section को check करें and channel को जरूर subscribe करें so again आते हम अपने code के अंदर और यह जो चीज है हमारी इसको जरा हम देख लेते हैं हमने यह तो बना लिया है और अब बनाते हम यहां पर इसका tail जो इसकी पूंच है वो बनाते है और movement करते है ठीक है तो उसके लिए मैं आता हम अपने HTML में और HTML में आने एक बाद इसी को य यह मैंने specify की है ठीक है जाहिट सी बात है tail की कुछ width होगी अगर आप notice करो तो यह एक angle से curve है तो जाहिट सी बात है मैं इसका height और width नहीं देने वाला जैसे हमने बाकियों में सीखा हुआ है ना यह जो हमने डोरेवान बनाया था कहा गया वो जो इसकी मूचे थी वो हमने अ और height को भी मैं यहाँ पर zero कर रहा हूँ मैंने का वो भी कुछ नहीं रहने वाला मैंने का border लगाऊंगा मैं हर एक angle से तो पहला specify किया मैंने इसको border रहेगा left से मैं कहता हूँ 10 pixels का रहने वाला है कौन सा color रहेगा solid क्या रहने वाला है transparent यह मैंने specify किया पहला border जो है हमारा व मैंने कहा border हमारा right से भी रहने वाला है ठीक है right से कितना रहेगा same रहेगा इसे के साथ साथ मुझे यहाँ पर requirement पढ़ने वाली है bottom की border bottom यह रहने वाला है हमारा hundred pixels का solid रहने वाला है लेकिन यहाँ पर transparent की जगए color code लिखना पढ़ेगा जो कि हमारा FD वही रहने वाला है ज करके आए ठीक है और उसके बाद हम इसकी movement perform करेंगे और इसी के साथ साथ कर्व बनाएंगे वह specify करता हूँ मैं इसको यहाँ पर यहाँ पर आ करके मैं इसको कहता हूँ सबसे पहला काम तो मैंने का position जो है वह इसकी relative रहने वाली है ठीक है अब मैंने का इसको bottom से कौन से specify करता हूँ कि भाई left से कौन से जगह पर रहेगा मैं का तू 30 pixels पर चले जा यह कह करके मैं save करता हूँ यहाँ पर आ करके refresh करता हूँ तो almost perfect है आप चाहो तो हलका और move कर सकते हो खैर इतना फर्क नहीं पड़ता हमें उससे वह हो चुका है अब इसको ठीड़ा बनाना है pure css नहीं है pure सिधा नहीं है अब आप notice करो तो जब यह वापस आ भी रहा है ना तो यह 90 डिगरी का एंगल नहीं बना रहा है इस जगह पर वापस नहीं आ रहा है यह थोड़ सा कर्व है एक एंगल पर तो मुझे इसको यह करना है कि भाई straight मत रहा है इतना थोड़ सा कर्व हो ठीक है अब यहां से कुछ gap यह ले आया और यहां से होना भी नहीं चाहिए जाहिए जाहिए बात है पूच पीठ के उपर नहीं होती इस वाले एरिये पर होती है ठीक है बैक साइड पे तो हमें उसको वहां पर ले करके आना है थोड़ा सा जादा नहीं और movement भी करना है इस इसको हमें तो let's make it यहां पर आया मैं और इसको मैंने specify किया जो transform है उस transform का origin रहने वाला है तो मैंने कहा transform origin movement करना है लेकिन कहां से करना है मैं का bottom से ठीक है bottom specify करके मैं इसको save करता हूँ यहां पर आ करके refresh करता हूँ तो वह पूरा चिपक जाएगा आधा इस तरफ आ चुक ह है जो की perfect है अच्छा लग रहा है पहले से सो अब हमें आना इसकी movement की तो tail है ना वह actually हमारा move हो जाए ठीक है और थोड़ा अच्छा लगे देखने में movement हो जाए तो तो वह चीज अब हमें perform करनी है उस चीज के लिए मैं यहां पर आ गया और यहां पर आने के बाद मैंने य एक second लेगा यह one s एक second में हो जाएगा और infinite मतलब movement चलता ही रहेगा यह tail s की जगह पे tail move की जगह पे आप जो मर्जी रख सकते हो अब यह directly काम नहीं करेगा इसके लिए आपको लिखना पड़ता है keyframes क्या नाम से बनाया है आपने tail underscore move की tail की movement होनी चाहिए मैं का 50% area consume कर ले इस पे वो mention करने के में कोई जरूरत नहीं है तो मैंने का rotate कर इसको कितने पर 10 degree पर इसे rotate कर यह कह करके मैं इसको save करता हूं यहां पर आ करके refresh करता हूं तो फिलाल यह काम नहीं किया कहीं ना कहीं एक छोटा सा error है जो की दूर हो जाएगा खेर कोई इतनी बड़ी बात नही है यहां पर specify किया मैंने tail move यहां पर specify किया हमने 50% rotate transform के अंदर हम आ गया transform हमने किया rotate हमने किया 10 degree पर जो की बिल्कुल perfect है और इसके साथ यह close और यह close ठीक है कोई इतना दिकत नहीं है I think मैंने refresh हैसे नहीं किया यह save करना भूल गया शायद तो मैं इसको एक बार और save कर रहा हूं यहां पर आते हैं refresh करते हैं तो ठीक है currently काम नहीं कर रहा है कोई error है जो कि हमें धूंडना पड़ेगा एक काम और करते हैं कि मैं 10 degree पर move किया है let's make it 30 degree यहां पर आ करके refresh करें तो perfect actually वह काम इसलिए नहीं कर रहा था ना क्यूंकि 10 degrees पर वह already था अब 10 से मैं इसकी movement भी 10 degree पर करा रहा तो वह तो stable रहेगा तो मैंने इसको 30 कर दिया अगर मैं इसको 50 कर दूंगा और यहां पर आ करके refresh करके दिखाऊंगा तो वह और एरिया consume करेगा जाहिर सी बात है और अगर मैं 360 degree कर दूंगा फिर तो चकरी बन जाएगा वह खेर मैं 90 degree करके आपको दिखाता यहां पर आ करके save and refresh, ठीक है, manageable है इतना, ठीक है, आप 1 second की जगह पर और कम time कर सकते हो, यहां पर जो कि मैंने 1s लिखा है, आप 3s लिख सकते हो, 10 degree का area consume करने में 3 second का time लेगा, इतना slow भी नहीं चाहिए हमें, तो 1 second is much better, perfect, यहां पर आ करके save करते हैं, तो हमने एक part जो है न, वो achieve कर लिया है इसका, अब इसी के साथ साथ इसके कान हमें बनाने पड़ेंगे, जो कि इसके year है हमारे, वो हमें बनाना है, और वो तो बड़ाई easy है, इतना कुछ stuff नहीं है, तो उसके तरफ हम बढ़ते हैं, यहां पर आ गया हमें, और इसको मैं कर लिता हूँ copy, नीचे आ करके मैंने कर दिया paste, और यहां पर आ करके मैंने कहा year, अब इसकी CSS बनानी पड़ेगी, तो मैं यहां पर आ गया, dot year मैंने specify किया, जाइड सी बात है, इसका भी कुछ height width होगा, एक background color होगा, color जो है हमारा, मैंने specify किया, let's make it RGB color का एक ratio उठा लेते हैं, हम लोग यहां पर आ करके अगर मैं देखूं तो, वैसा तो यह brown है, तो direct लगा के देख लेते हैं, यहां पर, b, r, o, w, n, और save करते हैं, ठीक है, save किया मैंने इसको, और यहां पर आ करके refresh किया, तो, अच्छा height width भी मैंने specify नहीं किया, मैंने का, इसकी height रहने वाली है, जाहिर सी बात है, year है तो, उसका कुछ नहीं कुछ height रहेगा, इसी के साथ साथ इसका एक width रहेगा, ठीक है, यह मैंने specify कर दिया, और यहां पर आ करके मैं कहता हूँ, जो इसकी height है, let's make it 99 pixels, कम जादा करके देख लेना आप, और जो इसकी width रहने वाली है, let's make it 45 pixels, अब ज़रूरी नहीं है कि वो color code यूज कर रहा हूँ, मैं यहां पर, पहला रहेगा मेरा 151, दूसरा रहेगा मेरा 89, तीसरी value रहने वाली है मेरी 2, इसके बाद जो है opacity रहती है, हमारी let's make it 0.8, and save, यहां पर आ करके refresh करता हूँ, तो वो गाया भी हो गया, खेर, I think कुछ mistake किया मैंने, so RGBA, इसमें कोई fault नहीं है, 151, background color, RGBA, 151, 89, 2, 0.8, I don't think इसमें क्या error है, but I think यह 45 pixels, perfect, खेर, वो कहीं न कहीं होगा, क्योंकि मुझे यहां पर scroll करने का option मिल रहा है, फिलाला हम उसकी position specify करते है, और फिर देखते हैं, उसको क्या problem है, ठीक है, position वगरा, RG होना चाहिए था, RGBA, perfect, अब एगर मैं इसको refresh करके देखूँ, तो color match कर रहा है, ठीक है, अब कहानी या फिर जो हमारा year है, उसको इस position पर मुझे लगाना है, जाहिर सी बात है, और नीचे से curve भी करना है, ठीक है, तो वो करने के लिए, मैं यहां पर आने के बाद, मैं इसको specify करता हूँ, जो year है, सबसे पहले करके मैं इसको refresh करके देखता हूँ, तो 75 pixels का area उसने consume कर लिया है, ठीक है, इसी के साथ साथ मैं कहता हूँ, भाई, bottom से कहा रहेगा, let's make it 350 pixels, 350 pixels मैंने इसको specify कर दिया, यहां पर आ गया, तो आप देखोगे, वो scroll bar भी हट गया और यह इस जगह पे भी आ गया, ठीक है, जो क यहां पर आने के बाद मैं इसको specify करता हूँ कि भाई, border radius भी रहेगा, 0 pixels कर रहेगा, दूसरे एंगल पर भी 0 pixels कर रहेगा, तीसरे एंगल पर 100 pixels कर रहेगा, चौथे एंगल पर 100 pixels कर रहेगा, और मैंने save मारा, यहां पर आ करके refresh करता हूँ, तो फिलाल कोई फर्क नहीं अब इसके साथ साथ इसका एक nose रहेगा, एक eye रहेगा, एक tongue रहेगा और उसके बाद animation रहेगा उनका और यह project भी हमारा finish हो जाएगा, ठीक है, तो वो करने के लिए मैं यहां पर आता हूँ, और यहां पर आने के बाद मैं इसको यहां से कर रहा हूँ, copy, and copy करके मैंने किया paste, and यह बन जाएगा हमारा nose, ठीक है, यहां पर आ करके मैंने कहा dot nose, and nose की CSS हम बनानी शुरू करते हैं, जाहिर सी बात है, उसका भी एक background color रहने वाला है, जो की इतनी कोई color कारी नहीं है, black color साफ साफ दिख रहा है वो आँखों से, तो black कर देते हैं उसको, एक circle बनाना है, तो सबसे पहले हमने उसको square बनाना पड़ेगा, तो मैंने उसकी width जो है, वो 15 pixels कर दी, not pc, pixels, and जो उसकी height है, वो भी मैंने 15 pixels से specify करके save किया, यहां पर आ करके refresh करता है, तो किसी कोने में आएगा serious, यहां पर इस नीचे आ चुका है, हमारे पास square बन करके, अब इसको 5 pixels, थोड़ा और shift कर देते हैं इसको, ठीक है, और इसी के साथ-साथ मैंने इसको कहा, जो मारा nose है, वो bottom से भी इसकी shift meant होगी, let's make it 450 pixels, and इसको मैंने यहां पर save and refresh किया, perfect वो इस जगह पर आ चुका है, अगर आपको थोड़ा और ऊपर नीचे करना हो, तो आप अपने according चाहिए तो जाहिए तो जाहिड सी बात है, border radius लगा करके 50% अगर मैं कर दूँ, तो circle बन जाएगा, तो मैंने इसको specify किया, border radius 50% and save किया, यहां पर आ करके अगर मैं refresh करता हूँ, तो perfect वो हमारा बन करके ready है, अब इसके साथ-साथ मुझे यहां पर चाहिए होगी, इसकी तो मैंने कहा, आई रहने वाला है हमारा, अब आई कैसे काम करेगा, मैंने यहां पर specify किया, उसका भी एक background color है, जो कि ऐसी दिख रहा है, हमें एक black है, तो मैंने कहा black रहने वाला है, जाइड सी बात है, उसकी भी height रहने वाली है, जो की 10 pixels है, क्योंकि हमें उसको भी square से round ब पड़ेगा, तो save करते हैं यहां पर, और यहां पर आ करके refresh करते हैं, तो वो भी किसी ना किसी कोने में, इसी दिस नीचे बन करके आ चुका है, सबसे पहले तो उसको नीचे से उपर shift करते है, इसकी एक position लगने वाली है हमारे पास, तो position मैंने specify किया relative, और bottom से किस जगह पर तो उस चीज के लिए आप लगाओगे border radius, 50% और save करोगे, यहां पर आ करके अगर मैं इसको refresh करो तो perfect यह बन करके ready है, अब चाहिए हमें इसके tongue, जो कि हमारा jeep है, ठीक है, एक बार फिर कहा दूँ, यह पीछे grey color लगा रखा है, मैंने तो आप इसकी जगह पर grey लगा लग तो यहां पर मैं आता हूँ, dot, t-o-n-g-u-e, tongue मैंने यहां पर लिखा, and save and refresh किया, जाहिड सी बात है, इसकी भी एक background color रहेगी, let's make it red, and इसकी भी एक width रहने वाली है, और height रहने वाली है, ठीक है, तो width specify किया, मैंने इसको 8 pixels, और height specify करता हूँ, मैं इसको 20 pixels, और एक बार save करके refresh करके देख लेते हैं, नीचे आया होगा, इसकोने में, बट यह match नहीं कर रहा, यह हमारा tomato color का है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, position वगर है specify करते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, कि मैं क्या कहना चाता हूँ, मैंने इसको position specify कर दिया है, relative, ठीक है, और इसी के स साथ-साथ मैं इसको कहता हूँ, bottom से कौन से area पे रहेगा, मैंने इसको specify किया, 430 pixels का area consume कर ले, कम जदा करके देख ले, यहाँ पर आके refresh करता हूँ, तो वो इस जगह पर आ चुका है, लेकिन वो red है, मुझे यह tomato color का चाहिए, tomato रंग का, let's make a tomato, and यहाँ पर आ करके, अगर म मुझे वो नहीं चाहिए, अब मैं चाहता हूँ, जीब ठोड़ा लगे कि पीछे की तरफ है, यानि अंदर की तरफ है, तो जीब को पीछे भेजना है, तो let's use z index, z index, minus में value देदना कोई भी, ताकि पीछे चला जाए, छुप जाए, ठीक है, तो refresh किया तो पीछे छुप ग पड़ेगा, तभी ये काम करेगा, ठीक है, तो यहाँ पर specify करता हूँ, border radius, अगर मैं हर कोने से भी जद्दों को फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि उपर वाला जो है, वो छुप चुका है, 10 pixel मैंने किया, perfect है, उपर भी round होगा, वो इस जगह पे, ठीक है, अब इसकी rotation का use करेंगे, और कोई भी एक नाम पास कर दोगे, let's make a name move, मैंने का भाई, move करेगा, कितना time लेगा, एक second लेगा, और infinite move होता ही रहेगा, ठीक है, अब यह ऐसा तो काम करेगा नहीं, यहाँ पर आपको add keyframes लिखना पड़ता है, और जो आपने उपर name specify किया है, आपको वो ल एक्सिस पे, और 0.5 pixels, and save करता हूँ, इतना कह करके मैं यहाँ आता हूँ, refresh करता हूँ, तो कोई खास फर्क देखने को नहीं मिला, जो की खैर पड़ना चाहिए था, कहीं न कहीं हमने mistake किया है, so धूंडते हैं उसे कोई बात नहीं हो जाएगा, easy है, इतना tough नहीं है, यह move और यह move हमारा match कर रहा है, यहाँ पर लिखा मैंने 50%, transform, इसी के साथ-साथ, translate, and उसके अंदर मैंने specify किया है, 0.5 pixels, ठीक, error को find out करते हैं लोग, फटा-फट, और, I think, इसको थोड़ा सा curve, अगर मैं कर दूँ, तो बात बन जाए, तो मैं उपर वाले पर आ गया, जहाँ पर म let's make it, मैंने का transform हो जा भाई, थोड़ा सा तिर्चा रहा है पहले से ही, 45 degree area consume कर, ठीक है, यहाँ पर आ करके मैं कहता हूँ, 45 degree, 45 degree लिखने के बाद मैं यहाँ पर आ करके अगर इसको save करके दिखाऊं, तो आप notice करोगे, फिर वो move कर रहा है, ठीक है, तो वो मैंने इसको specify कर दिया, control 0 सो zoom वापस, जिसमें आप चेक कर सकते हो, यह हमारा move कर रहा है, टेल हमारा move कर रहा है, ठीक है, तो कुछ यही था, आप CSS के skills को और एक next level उपर तक ले जाओगे, इन सारे वीडियो के link भी आपको description में मिल जाएंगे, और game के link भी मिल जाएंगे आपको, बाइचा notification मिलती रहे, मैं मिलता है आप से अगली वीडियो में, thanks for watching guys,